हेलो असलाम अलेकुम आज मैं आपके लिए स्पाइसी वाइट रोस्टेट चिकन रेस्टोरेंट स्टाइल बनाने जा रहे हूं इसमें मैंने एक किलो बोनलेस चिकन के पीसेश लिया है लंबे-लंबे पीसेश कटवा लिया है और इसमें दही दो बड़े चमच लगते हैं दो द्रक का पेस्ट एक बड़ा चमच लैसुन का पेस्ट एक बड़ा चमच गरम मसाला एक बड़ा चमच जन्या पावडर एक बड़ा चमच और मिर्ची ये नमक स्वाधन सार और ये मिर्ची पीसीवी ये एक चमच और तेल ब्रशिंग के लिए और थोड़ा ओईलिंग के ल बस मैंने ले लिया है और बहले मैंने चिकन को इस तरह से खुड़ा बारिक-बारिक उसमें निशानात बना दूंगी ताके ये मैरी नेशन में सब फीकाना लगे और टेस्टी लगे नमक भी मिर्च भी सब अंदर निक्स हो जाए मैंने पहले से ही उसको करके रखा है अब मैं ये बावल में लिम्मू का रस डालूंगी एक बड़े लिम्मू का रस डालूंगी अब मैं थोड़ा नमक दाल गूंगी इसमें और मिर्ची डाल दूंगी एक चम्मच मिर्ची थोड़ा स्पाइसी अदर ठाना उताओ डाल दें एक चम्मच एक चम्मच से थोड़ा काऊंगी आदा चम्मच अदरक आदा चम्मच आदा से थोड़ा ज्यादा गरंग मसाला एक चम्मच धनिया और आदा से थोड़ा ज्यादा लैसे और मैंने एक तीन चम्मच दही लिया है और एक तीन चम्मच मैंदा लिया है अब इसको मैं अच्छे से मिलाता हूँ इसको इस तरह मिलाएं कि सारे रेशे रेशे में इसका मसाला समाइ़ तैयार हो गया मसाला मैंने मिक्स कर दिया इसमें थोड़ा सा तेल लालूंगी तेल लालने से मसाला अब मैं इसको एक घंटे के लिए फ्रीज में रख देती हूँ रखने के बाद कड़ाई में थोड़ा सा तेल लगाकर इसको दस से पंदरा मिनट धीमियाश पर पकाऊंगी ताके वो गर जाए देखिए चिकन एक घंटा मेरिनेशन के बाद मैंने फ्राइंग पेन में हलका सा तेल लगाकर इसको पंदरा मिनट धीमियाश पकने रखा देखिए अब तेल थोड़ा से छोड़ दिया है मसाला इसका मतल निकाल करेंगे और जो मसाला बचेगा कोई भी ग्रेवी में यूज कर सकते हैं इसको निकाल कर थोड़ा से ठंडा करेंगे और इसको मैं अब साइड कर देती हूं अब मैं जाली रखती हूं अब मैं जाली लगाने जा रही हूं जाली पर थोड़ा सब ब्रश से तेल अप्राइकन ताकि चिकन इस्टिक ना होने पाए और मैं इस जाली पर ये चिकन रूस्ट करने रख रही हूं इसको हम धेनी आज कर धिरे धिरे प्रूस्ट करेंगे जाल लेना पाए भी में आज पर तो इस प्रूस्ट करेंगे और ये चिकन पर भी तोड़ा तेल अप्लाइक पर देंगे देखिए ये अच्छी तरह रोस्ट हो चुका है अब ये हम इसे खाने के लिए परोच सकते हैं अब मैं गेस बंद करके इसे सब करने जा रही हूं देखिए अब मेरा रूस्ट वाइट टूस्टेट चिकन तयार हो गया है आप इसको लिम्बू के रस और चक्नी के साथ खाईए और मेरे चैनल को सब्स्राइब कीजिए लाइक कीजिए शेर कीजिए शुक्रिया शुक्रिया